पूनम के दिल में उस दिन एक गहरी हलचल मच गई थी। उसने अपने पापा के सामने खड़े होकर कहा, पापा, मैंने अपनी पसंद के लड़के के साथ शादी कर ली है। उसके शब्दों में बहुत ज़्यादा एरोगेंस था, लेकिन उसके दिल में डर भी था। पापा पापा, जिनका नाम रमेश बाबू था, यह सुनते ही वो बहुत ज़्यादा आग बबूला हो गए। गुस्से से भरे हुए उन्होंने गुस्से से बहुत गुस्से से भरे हुए उन्होंने केवल इतना ही कहा, मेरे घर से निकल जाओ। पूनम ने हाथ जोड़ते ही कहा, पापा, अभी उनके पास कोई भी काम नहीं है, हमें कुछ समय के लिए आप रहने दीजिए, हम जल्द ही चले जाएंगे। लेकिन रमेश बाबू ने रमेश बाबू के कठोर दिल में बेटी की गुहार जगह नहीं बना पाई। उन्होंने बेटी का एक भी नहीं सुना और उन्होंने अपनी बेटी को घर से बाहर निकाल दिया। समय ने अपनी करवट बदली और कुछ सालों के बाद रमेश बाबू का निधन हो गया। पूनम की ज़िंदगी भी बहुत ज़्यादा बदल गई थी। वह लड़का जिसके साथ उसने सपने सजाए थे, उसे वो धोखा देकर चला गया था। पूनम के दो बच्चे थे, एक बेटी और एक बेटा। हालात के आगे झुककर उसने खुद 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 से एक छोटा सा रेस्टोरेंट खोल लिया था, जिससे उसका जीवन चलने लगा था। जब पूनम को अपने पिता के निधन की खबर मिली तो उसके दिल में एक अजीब सी भावना उठी। अच्छा हुआ उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया था, आज मैं उनके लिए नहीं रो मैं नहीं रोऊंगी और मैं नहीं रो रही हूँ। उसने सोचा कि वह अंतिम यात्रा में नहीं जाएगी, पर उससे उसके जो ताऊजी थे शंकर राज, उन्होंने उसको समझाया और बोला, पूनम, जाने वालों के साथ कोई भी दुश्मनी नहीं होती है, वह अब इस दुनिया में नहीं रहे। ताऊजी की बात मानकर पूनम ने अपने पिता की अंतिम अंतिम यात्रा में जाने का फैसला किया और जब वह अपने पिता के घर पहुंची तो वहां अंतिम संस्कार की तैयारियां चल रही थी। पूनम के चेहरे पर कोई भी भाव नहीं था, वह बस ताऊजी की बात मानकर वहां पे गई थी। तेरहवीं के दिन ताऊजी ने उसको एक लेटर दिया जिसमें उसके पिताजी ने उसके लिए, पूनम के लिए एक खत लिखा हुआ था। रात को पूनम ने वो खत खोला और पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, मेरी प्यारी बेटी पूनम, तुम जब ये खत पढ़ रही होगी तो शायद मैं इस दुनिया में नहीं रहूँगा। मुझे पता है कि तुम मुझसे नाराज़ हो और हो भी कि हो भी ना और हो भी क्यों ना, आखिर मैंने तुम्हें अपने घर से जो निकाल दिया था, लेकिन तुम्हारी नाराज़गी के पीछे एक पिता का दिल धड़कता था जो तुम्हें सिर्फ खुश और सुरक्षित देखना चाहता था। याद है जब तुम पाँच साल की थी, तुम्हारी माँ हमें छोड़कर चली गई थी।
तुम कितना रोया करती रोया करती थी और मैं रात भर तुम्हें तुम्हारे साथ जागता था, तुम्हें अपने सीने से लगाकर मैं भी रोया करता था। जब तुम स्कूल जाने से डरती थी तो मैं तुम्हारे साथ स्कूल की खिड़की में, मैं तुम्हारे साथ स्कूल में आके स्कूल की खिड़की के बाहर खड़ा रहता था और जैसे तुम बाहर आती तुम्हें अपने बाहों में भर लेता था। वह समय भी याद है जब तुमने पहली बार जीन्स पहनी थी। कॉलोनी के लोगों लोग क्या कुछ नहीं कह रहे थे, पर मैंने किसी की नहीं सुनी, बस तुम्हारे साथ मैं खड़ा रहा। तुम्हारे देर रात तक घर लौट आना, दोस्तों के साथ घूमना, मैंने कभी भी तुम्हारे ऊपर बंदिश नहीं लगाई क्योंकि मुझे तुम्हारे ऊपर विश्वास था, बहुत ज़्यादा भरोसा था। लेकिन जिस दिन तुमने मुझे बिना बताए शादी कर घर आई, उस दिन मेरा सच में दिल, दिल टूट गया। मैंने तुम्हारे लिए कितने सपने सजाए थे, तुम्हारे लिए कितने सपने देखे थे। तुम्हें मैं राज राजकुमारी की तरह सजाने तुम्हें मैं राजकुमारी की तरह सजा के तुम्हारी शादी करने वाला था। तुम्हारी शादी मुझे बहुत धूमधाम से करनी थी, लेकिन तुमने मेरे सारे सपनों को एक पल में बिखर दिया। पूनम, मैं जानता था मैं कठोर था, पर मेरी कठोरता केवल उस लड़के के लिए थी जिसने तुम्हें धोखा दिया। मैंने तुम्हारी माँ के गहने तुम्हारे लिए संभाल के रखे थे। मैंने जो घर और संपत्ति जुटाई थी वह सब तुम्हारे और तुम्हारे बच्चों के नाम कर दी है। पूनम, हो सकता है कि मैं तुम्हारे हो सकता है कि मैं तुम मेरे व्यवहार को कभी माफ़ ना कर सको, लेकिन मैं हमेशा तुम्हें प्यार करता था एक पिता के रूप में। मैंने वही किया जो मुझे सही लगा। और हाँ, शायद अब तुम समझ चुकी होगी कि औलाद का दिल टूटने पर कैसे लगता है। मैंने तुम्हें वह दर्द नहीं देना चाहता था जो मैंने झेला है। काश तुम मुझे तुमने मुझे समझा होता। अगर हो सके तो अपने इस खराब पिता को माफ़ कर देना। तुम्हारा पापा। खत पढ़ते पढ़ते पूनम के आंखों आंखों में आंसू भर गए। उस खत के साथ एक छोटी सी ड्राइंग भी लगाई थी जो, जो उसने बचपन में बनाई थी। उस पर लिखा था, आई लव यू मेरे पापा, मेरे हीरो, मैं आपकी हर बात मानूंगी। दोस्तों, मुझे कहानी पढ़ते पढ़ते बहुत इमोशनल लग रहा है। पूनम की आंखों से आंसू बहते रहे। तभी ताऊजी शंकरलाल कमरे में आए और बोले, पूनम, तुम्हारे रेस्टोरेंट और घर के लिए जो पैसे मैंने दिए थे वो वो तुम्हारे पापा ने नहीं पापा ने ही दिए थे। औलाद चाहे कितनी भी गलत हो, माँ बाप कभी बुरे नहीं हो सकते। वो मरने के बाद भी अपने बच्चों के लिए दुआ करते थे, दुआ करते हैं। पूनम के पिता को सुकून मिला होगा या नहीं ये तो पता नहीं, लेकिन उस खत को पढ़ के शायद पूनम को जीवन भर का सुकून नहीं मिलेगा। दोस्तों, प्यार करना और लव मैरिज करना गलत नहीं है, लेकिन अपने माँ बाप की मर्ज़ी और उनकी भावनाओं को सम्मान, भावनाओं का सम्मान ज़रूर करें। हर पिता का सपना होता है कि वह अपनी बेटी की अपनी आंखों के सामने डोली विदा करे। कोशिश करें कि उनके इस सपने को पूरा करें ताकि किसी का दिल ना टूट टूटे और किसी का दिल दिल ना टूटे और बहुत सारे दिल टूटने से बच जाए। अगर आपको स्टोरी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। सॉरी दोस्तों, मैं बहुत इमोशनल हो गई थी, मुझे बहुत ज़्यादा इमोशनल फील फील हो रहा था ये स्टोरी पढ़ के। I hope आप लोग भी कनेक्ट कर पाओगे। तो प्लीज़ अपने मम्मी डैडी को रिस्पेक्ट कीजिए, जितना हो सके मम्मी डैडी को प्यार कीजिए। मम्मी डैडी कभी भी अपने लिए ख़राब नहीं सोच सकते, मम्मी डैडी कभी भी बच्चों के लिए ख़राब नहीं सोच सकते हैं। इसीलिए हमेशा माँ बाप को साथ लेके चलिए। अगर आपको शादी भी करना है, अगर आप लाइफ का बहुत ज़्यादा बड़ा फैसला लेते हो, कोशिश कीजिए अपने मम्मी डैडी को साथ में लेके, उनका सम्मान करके, उनके साथ बैठ के ये सारा डिसीजन लें, ताकि आपको कभी भी पछतावा पछतावा ना हो। Thank you friends, bye.